Hey everyone, welcome again on my YouTube channel creative and info hub. मैं हूं मनीषा मीना और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं सामाजिक अध्ययन का Lesson Plan, जिसका टॉपिक है हमारा मौलिक अधिकार। यस गाइस, fundamental rights के ऊपर आज का Lesson Plan होने वाला है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि आप इस टॉपिक को किस तरीके से अपने क्लास में डिलीवर कर सकते हो और एक इनोवेटिव क्लास आप कंडक्ट करा सकते हो जिसमें दोनों साइड से कम्युनिकेशन हो और इस क्लास को फ्रूटफुल आप बना सकते हो। ठीक है, तो डिस्कस करते हैं आज का ये Lesson Plan. बट उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe my channel, it's totally free to subscribe. उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर हिट कर लेना, क्योंकि डीएलएड से और टीचिंग प्रोफेशन से रिलेटेड इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियोस मैं आपके लिए बनाती रहती हूँ। तो इसीलिए मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लस आप बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जब आप Lesson Plan बनाएंगे तो सबसे पहले सेंटर ऑफ द पेज आप लिखेंगे पाठ योजना एंड आप उसको सीरियल नंबर देंगे। जैसे कि ये मेरी फाइल का चौथा Lesson Plan है तो इसीलिए मैंने लिखा है पाठ योजना चार। उसके बाद आप लेफ्ट साइड में लिखेंगे छात्र अध्यापिका का नाम, जहाँ पे आप अपना नेम लिखेंगे एंड नीचे विषय में आप लिखेंगे सामाजिक विज्ञान। उसके नीचे आप लिखेंगे उपकरण या फिर उप सॉरी उपविषय या फिर प्रकरण, जो कि हमारा है हमारे मौलिक अधिकार। कक्षा हम राइट साइड में लिखेंगे, कक्षा हमारी रहेगी सेवेंथ। दिनांक हम नहीं लिखेंगे, ब्लैंक रखेंगे इस पार्ट को, क्योंकि जब आप क्लास में जाएंगे ये टॉपिक को पढ़ाने के लिए तो उससे पहले आप वहीं पे डेट डालेंगे। उसके बाद हम ड्यूरेशन लिखते हैं, अवधि हमारी तीस मिनट रहेगी। वैसे आप पैंतीस मिनट भी लिख सकते हैं, क्योंकि तीस और पैंतीस मिनट जो होता है वो एक क्लास का एवरेज टाइम ड्यूरेशन है, जिसको ध्यान में रख के हम अपना Lesson Plan प्रिपेयर करते हैं। बट किसी किसी स्कूल में फोर्टी मिनट्स का भी होता है, फोर्टी फाइव मिनट्स का भी एक पीरियड होता है, तो आप फिर उसके अकॉर्डिंग कुछ और चीज़ों को इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। सो बेसिकली ये एक Lesson Plan है जिससे आप हेल्प ले सकते हैं, आइडियाज़ ले सकते हैं, बट आप इसमें अपने कुछ आ, अपनी तरफ से भी कुछ चीज़ें इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये छोटी बेसिक इन्फॉर्मेशन आपका नेम एंड ऑल लिखने के बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना Lesson Plan विशिष्ट उद्देश्य से। इसका मतलब होता है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, जो हमारे किससे रिलेटेड होते हैं, टॉपिक से रिलेटेड होते हैं। ठीक है, तो हमारा टॉपिक क्या है, fundamental rights, मौलिक अधिकार। अब हम देखेंगे कि इस टॉपिक को पढ़ाने का पीछे हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है। तो सबसे पहले है छात्रों को मौलिक अधिकारों के बारे में बताना। नेक्स्ट है, छात्रों को मौलिक अधिकारों के महत्व व उपयोगिता बताना। थर्ड, छात्रों को संविधान द्वारा दिए गए अधिकारों व कर्तव्यों से परिचित कराना। फोर्थ एंड लास्ट, छात्रों को उनके मौलिक अधिकारों के प्रति जागृत करना। तो ये हमारे कुछ उद्देश्य थे जिनके लिए जो बच्चों को जानना ज़रूरी है। उसके बाद हम लिखते हैं शिक्षण विधि यानी कि टीचिंग मेथडोलॉजी। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया है व्याख्यान विधि, प्रदर्शन विधि और चर्चा विधि। इसके बाद नेक्स्ट है शिक्षण सहायक सामग्री। क्योंकि ये Lesson Plan हमने ऑनलाइन टीचिंग को ध्यान में रख के बनाया है तो यहाँ पे हम पीपीटी का यूज़ करेंगे, चौक, डस्टर और शामपट का यूज़ करेंगे। बट अगर आप ऑफलाइन क्लास में ये टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो आप पीपीटी की जगह चार्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है पूर्व ज्ञान यानी कि प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग। छात्र यह जानते हैं कि वे स्वतंत्र भारतवर्ष के नागरिक हैं तथा संविधान में कुछ अधिकार प्रत्येक भारतीय नागरिक को दिए गए हैं। पूर्व ज्ञान परीक्षण, इसमें आप एक टेबल बनाएंगे नीट एंड क्लीन सी, जिसमें आप कुछ क्वेश्चंस बच्चों से पूछते हैं, जिन क्वेश्चंस के माध्यम से आप बच्चों के पूर्व ज्ञान का परीक्षण करते हैं कि उपकरण प्रकरण से संबंधित के संबंध में बच्चों को पहले से कितनी नॉलेज है। ठीक है, अगर बच्चों को बेसिक नॉलेज ही नहीं होगी तो आप उन्हें एडवांस नॉलेज नहीं दे पाएंगे। तो इसीलिए ज़रूरी है कि बच्चों को पहले से कुछ बेसिक नॉलेज टॉपिक से रिलेटेड हो। तो इसमें आप ऐसे टेबल बनाएंगे, पहले कॉलम आप उसमें बनाएंगे क्रम संख्या का, उसके बाद हम बनाते हैं छात्र अध्यापिका क्रिया एंड नेक्स्ट होता है संभावित उत्तर। तो सबसे पहले है हम किस देश में रहते हैं, बच्चे आंसर करेंगे भारत में। नेक्स्ट, यहाँ किस प्रकार की सरकार है, बच्चे बोलेंगे लोकतांत्रिक सरकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या आपके पास कोई अधिकार है? तो हो सकता है बच्चों को पता हो और हो सकता है बच्चों को ना पता हो, तो हम यहाँ पे दोनों ही लिखेंगे हाँ और ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन अधिकारों को क्या कहते हैं? तो ये बच्चों के लिए प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है बच्चों को पता हो कि यस हमारे पास राइट्स हैं, पर उन राइट्स को हम क्या बोलते हैं ये बच्चों को नहीं पता होगा, क्योंकि बच्चों के लिए ये टॉपिक न्यू है। इससे पहले कहीं पर भी fundamental rights या मौलिक अधिकारों के बारे में उन्हें नहीं बताया जाता, मतलब कि सेवेंथ क्लास से ही स्टार्ट होता है ये। तो हम इस जो हमारा ये प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है, समस्यात्मक प्रश्न है, इसको कनेक्ट करेंगे हम उद्देश्य कथन से, जहाँ पे हम हमारे टॉपिक की अनाउंसमेंट करते हैं कि प्यारे बच्चों, आज हम भारतीय संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम लिखते हैं प्रस्तुतिकरण।
यहाँ से आपकी क्लास एक्चुअली स्टार्ट होती है। इससे पहले तो आप इंट्रोडक्शन ही करते हैं, उसके बाद यहाँ से अब आप टॉपिक का पढ़ाना शुरू करेंगे। इसके लिए अगेन आपको एक नीट एंड क्लीन टेबल बनानी है फुल शीट पर, जिसमें पहला कॉलम क्रम संख्या का, फिर बनाते हैं शिक्षण बिंदु, उसके बाद कक्षा कक्ष क्रियाकलाप एंड लास्ट में मूल्यांकन। तो पहला शिक्षण बिंदु हमारा है परिचय। छात्र अध्यापिका क्रिया में हम लिखेंगे, हम भारत में रहते हैं, हमारे देश में प्रजातंत्र है। प्रजातंत्र का अर्थ है जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए शासक। हमारे देश में सरकार जनता द्वारा चुनी जाती है। सभी नागरिकों को हमारे संविधान में कुछ अधिकार दिए गए हैं। संविधान में इन अधिकारों को मौलिक अधिकार कहा जाता है। हमारे मौलिक अधिकार ऐसी सुविधाएं हैं जिनसे नागरिकों का विकास सुगम से संभव होता है। मूल्यांकन प्रश्न में हम पूछ सकते हैं कि प्रजातंत्र का अर्थ क्या होता है। छात्र क्रिया, सभी विद्यार्थी छात्र अध्यापिका की बात ध्यान से सुनेंगे, व पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट हमारा है हमारे मौलिक अधिकार, आर fundamental rights. छात्र अध्यापिका क्रिया में हम लिखेंगे, भारतीय संविधान में नागरिकों को छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं जो कुछ इस प्रकार हैं। पहला, समानता का अधिकार। दूसरा, स्वतंत्रता का अधिकार। तीसरा, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। चौथा, शोषण के विरुद्ध अधिकार। पांचवा, संस्कृति तथा शिक्षण संबंधी अधिकार। छठा, न्यायालय द्वारा अधिकारों की सुरक्षा का अधिकार। मूल्यांकन प्रश्न, भारतीय संविधान द्वारा कुल कितने अधिकार दिए गए हैं? तो जो आप ये मूल्यांकन प्रश्न बच्चों से कर रहे हैं, बच्चे इनका आंसर करेंगे। नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट में अब हम वन बाय वन एक एक करके सभी अधिकारों अधिकारों के बारे में बच्चों को बताएंगे, एक्सप्लेन करेंगे चार्ट के थ्रू। तो सबसे पहले है समानता का अधिकार। छात्र अध्यापिका एक एक करके उपर्युक्त सभी अधिकारों को विस्तार पूर्वक बताएंगी। संविधान के अनुसार भारतीय नागरिकों को समान व्यवहार का अधिकार दिया है, जिसके अनुसार सभी वर्ग, रंग, जाति, धर्म के लोग एक समान हैं। छात्र क्रिया, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। नेक्स्ट फोर्थ टीचिंग पॉइंट है स्वतंत्रता का अधिकार। पहला, शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता। सेकंड, अपनी इच्छा के अनुसार रोजगार करने की स्वतंत्रता। थर्ड, भारत में रहने की कहीं भी स्वतंत्रता। फोर्थ, भारत में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता। मूल्यांकन प्रश्न, क्या भारत का संविधान हमें घूमने फिरने की स्वतंत्रता देता है?
फिफ्थ, समिति बनाने व सभा करने की स्वतंत्रता। छठा, जीवन जीने तथा एवं निजी स्वतंत्रता। नेक्स्ट फिफ्थ टीचिंग पॉइंट, शोषण के विरुद्ध अधिकार। इस अधिकार का मतलब है कि किसी व्यक्ति से जोर जबरदस्ती काम नहीं लिया जा सकता। यदि कोई व्यक्ति एक काम छोड़कर दूसरा काम करना चाहता है तो उसे रोका नहीं जा सकता। सिक्स्थ टीचिंग पॉइंट, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। भारत में सभी को अपने धर्म का पालन करने की स्वतंत्रता है। किसी को भी व्यक्तिगत रूप से अपने रीति रिवाजों का पालन करने से नहीं रोका जा सकता। सेवेंथ, संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार। जिस धर्म या समाज के लोग कम संख्या में हैं, उन्हें भी कुछ विशेष अधिकार प्राप्त हैं। उन्हें अपने समाज की शैक्षणिक संस्थाएं खोलने का और अपनी भाषा एवं संस्कृति को आगे बढ़ाने का अधिकार है। मूल्यांकन प्रश्न, संविधान द्वारा किन लोगों को विशेष अधिकार दिए गए हैं? एट्थ, मौलिक अधिकारों के लिए न्यायालयों में मुकदमा करने का अधिकार। कहीं पर भी यदि मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा हो तो सीधे उच्चतम या उच्च न्यायालय में मुकदमा करने का अधिकार भी एक मौलिक अधिकार है। सरकार का यह कर्तव्य है कि वह भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करे। इसके बाद हमने वन बाय वन सभी मौलिक अधिकारों के बारे में बच्चों को बता दिया। तो थर्टी मिनट्स में आप इतना ही बता पाएंगे। इससे नेक्स्ट क्लास में आप इसको कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे आज की इस क्लास को बाइंड अप करते हुए हम अपने पुनरावृत्ति पर आते हैं, जिसमें हम एक बार फिर से रिकैप्चुलेट करेंगे कि आज हमने क्या पढ़ाया। तो फर्स्ट प्रश्न है, मौलिक अधिकार किसे कहते हैं? प्रश्न दो, कितनी उम्र से कम उम्र के बच्चों को काम करना मना है? प्रश्न तीन, भाषा एवं संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए कौन सा अधिकार है? प्रश्न चार, नागरिकों के लिए मौलिक अधिकार क्यों जरूरी है? प्रश्न पाँच, संविधान में प्रदत्त स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत नागरिकों को किस प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई हैं? तो ये कुछ प्रश्न थे जिनके माध्यम से आप एक बार फिर से बच्चों को रिपीट करवा देंगे, पुनरावृत्ति करवा देंगे कि आज हमने क्या पढ़ा, जिससे उनका रिवाइज हो जाएगा, रिकैप्चुलेट हो जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग देते हैं अधिगम विस्तार, या हम बोले होमवर्क, जिसको हम गृह कार्य भी बोल सकते हैं। मौलिक अधिकारों को प्र-, प्रदर्शित करता हुआ एक चार्ट का निर्माण करो और अपने आसपास, घर, परिवार में अन्य लोगों को भी मौलिक अधिकारों के प्रति जागृत करो। तो इस तरीके से आपने बच्चों को कम्युनिटी के साथ भी कनेक्ट किया। तो आप भी इस तरीके का कुछ एक क्रिएटिव होमवर्क बच्चों के लिए प्लान करें, ताकि बच्चे क्या है सोसाइटी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा खुद को कनेक्ट कर पाएँ।
सो आई होप आज का ये Lesson Plan वीडियो आपके लिए फ्रूटफुल रहा होगा, Lesson Plan आपको पसंद आया होगा। If yes, do like this video, comment करके फीडबैक ज़रूर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड येस, जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसके अलावा अगर आपको किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे Lesson Plan चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मुझे फॉलो करें इंस्टाग्राम पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys, see you soon.